Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग यहाँ पे the genesis of soil को, इस टॉपिक को हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारी Biogeography का पार्ट है। दोस्तों इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हम लोग यहाँ पे सबसे पहले सॉइल के बारे में देखेंगे, सॉइल होती क्या है, फिर हम लोग देखेंगे कि सॉइल की फॉर्मेशन कैसे होती है, कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, वो हमारे genesis of soils में आ जाएगा। तो दोस्तों सॉइल को यदि आप डिफाइन करोगे तो क्या होंगी, आप कैसे डिफाइन करोगे सॉइल को? तो दोस्तों हमारी आपको पता होगा कि लिथोस्फीयर हमारी होती है, ठीक है। लिथोस्फीयर के सबसे ऊपर आप देखोगे तो हमारी थिक या थिन, थिन या थिक लेयर, यानी कि बहुत कम इसकी परत भी होती है या कहीं पे ज़्यादा डेप्थ भी होती है। और जो लिथोस्फीयर के ऊपर जो हमारे लूज मटेरियल मिलते हैं, ठीक है, लूज मटेरियल मिलते हैं, उसी को बोलते हैं हम सॉइल। तो सॉइल क्या होती है? सॉइल हमारी लिथोस्फीयर के ऊपर जो हमारे लूज मटेरियल हैं वो थिन भी हो सकते हैं, बहुत पतले भी हो सकते हैं, थिक भी हो सकते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं सॉइल। और सॉइल हमारे जो ह्यूमन के लिए बहुत ही मेजर रिसोर्स में आता है, क्योंकि जो 90% ऑफ जो फूड होती है ह्यूमन का वो हमारी सॉइल से ही मिलती है, ठीक है। तो फूड सिक्योरिटी के लिए हमारी सॉइल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों सॉइल की कंपोजिशन की बात करें तो सॉइल आप बोल सकते हो कि फंक्शन यानी रिजल्ट, किसका रिजल्ट होता है? हमारी एटमॉस्फेयर का, हाइड्रोस्फीयर का, बायोस्फीयर का और लिथोस्फीयर का। इन सब जो स्फीयर हमारे हैं, इन्वायरमेंट है, उनका रिजल्ट हमारा है सॉइल। ऐसा इसलिए क्योंकि सॉइल में जो हमारी ह्यूमस होती है, ह्यूमस कहाँ से मिलती है? हमारी बायोस्फीयर से मिलती है। सॉइल में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होती है कहाँ से मिलती है? हमारी बायोस्फीयर से मिलते हैं। सॉइल में जो मिनरल्स होते हैं, डिफरेंट जो मिनरल्स होते हैं वो हमारी लिथोस्फीयर से मिलते हैं, ठीक है, या पेरेंट रॉक से मिलते हैं। सॉइल में जो हमारी वाटर होती है, वाटर कहाँ से मिलती है? वाटर या तो मॉइस्चर एटमॉस्फेयर से मिलेंगी या हमारी हाइड्रोस्फीयर से मिलेंगी। और सॉइल में जो एयर भी होती है वो भी हमारे एटमॉस्फेयर से मिलती है। इसका मतलब है सॉइल में डिफरेंट जो हमारी कंपोजिशन है वो हमारी डिफरेंट जो हमारी, आ, जो हमारी इन्वायरमेंट के जो डिफरेंट हमारे कंपोनेंट है वहाँ से हमारी सॉइल की फॉर्मेशन होती है। तो इस तरह से आप हमारे सॉइल को आप डिफाइन कर सकते हो। तो दोस्तों एवरेज कंपोजिशन की बात करें सॉइल, तो सॉइल में आप देखोगे तो 45% के आसपास मिनरल कंपोजिशन होती है, यानी कि लिथोस्फीयर से जो बहुत सारे डिफरेंट जो मिनरल्स होते हैं वेदरिंग प्रोसेस थ्रू आते हैं, वो हमारी 45% के आसपास हमारी सॉइल के पार्ट होते हैं। 5% इसमें ऑर्गेनिक मैटर होता है जो हमारी बायोस्फीयर पे आती हैं, यानी कि ऑर्गेनिक मैटर में ह्यूमस भी हो गया और माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए। और 50% हमारे जो कंपोजिशन होते हैं वो हमारी हाइड्रोस्फीयर और हमारी एटमॉस्फेयर से आते हैं, इसमें मॉइस्चर, वाटर और यहाँ पे एयर होता है। तो एवरेज कंपोजिशन हमारी सॉइल की इतनी होती है।
अब हम लोग आते हैं मेन पार्ट पे, यानी कि जो हमारी सॉइल की जेनेसिस होती क्या है। तो सबसे पहले सॉइल को, सॉइल जेनेसिस के बाद को कैसे आप डिफाइन करोगे, तो देखो, the transformation of rock into agriculture land is called soil formation या सॉइल जेनेसिस। तो सॉइल जेनेसिस क्या होती है? जब जो रॉक होती है, पेरेंट रॉक होती है, उसको एग्रीकल्चर लैंड यानी सॉइल में कन्वर्जन करने की जो प्रोसेस होती है उसी को बोलते हैं सॉइल फॉर्मेशन या सॉइल जेनेसिस। सॉइल जेनेसिस आप देखोगे तो स्टार्ट होता है हमारी वेदरिंग प्रोसेस से, यानी जो पेरेंट हमारी जो मटेरियल है, चाहे इग्नियस रॉक हो, मेटामॉर्फिक रॉक हो, सेडिमेंट्री रॉक हो, उसका वेदरिंग होता है। तो वेदरिंग से स्टार्ट होता है और वेदर्ड मटेरियल बहुत सारे प्रोसेस के थ्रू गुजरता है, उसको केमिकल प्रोसेस बोल सकते हैं, बायोलॉजिकल प्रोसेस बोलते हैं। इन प्रोसेस के गुजरने के बाद बहुत सारे जो क्लाइमेटिक फैक्टर होते हैं उसके थ्रू गुजरते हुए सॉइल यहाँ पे बनती है। तो सॉइल की बनने बनने का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो हमारी ही वेदरिंग, जो हमारी पेरेंट मटेरियल से बनते हैं। वेदर्ड मटेरियल ट्रांसपोर्ट होता है, इरोड होता है और उसमें बहुत सारे केमिकल बायोलॉजिकल कंपोजिशन चेंज होते हैं, यानी उसमें एडिशन होता है, रिमूवल होता है और फिर बाद में हमारी सॉइल की फॉर्मेशन होती है। तो सॉइल जेनेसिस और सॉइल फॉर्मेशन को आप यदि समराइज करोगे तो यदि आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए सॉइल जेनेसिस होती है क्या है, तो आप क्या लिखेंगे? इसमें आप लिखोगे सबसे पहले कि सॉइल जेनेसिस होती क्या है और सॉइल जेनेसिस में फाइव फैक्टर्स और फाइव प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं, तो इन सबको लिखना है। यानी कि फाइव फैक्टर्स, यहाँ पे फाइव फैक्टर कौन कौन से? Parent rock, climatic factor, relief, flora, fauna and micro organism और टाइम। ये हमारी पांच फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं सॉइल जेनेसिस में। और यहाँ पे फाइव प्रोसेस भी है। फाइव प्रोसेस में जनरली आप देखोगे Lateralization, bacterization, Calcification, Salinization, Podzolization और ग्लेजिनाइजेशन, Gleization, ठीक है। तो इन पांच प्रोसेस के थ्रू हमारी सॉइल की जेनेसिस होती है। अब एक एक करके इन इनको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे पहला जो फैक्टर है parent rock. Parent rock rock हमारी कहाँ होती है? लिथोस्फीयर में होती है। और लिथोस्फीयर में जो रॉक होते हैं, रॉक डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, जैसे हमारी सेडिमेंट्री रॉक हो गए, इग्नियस रॉक हो गए और मेटामॉर्फिक रॉक हो गए। अब इनका वेदरिंग होता है, तो जो हमारी सॉइल में जो हमारी कलर होते हैं या सॉइल में आप बोल सकते हो कि जो टेक्सचर होते हैं वो हमारी पेरेंट रॉक से आते हैं। जैसे कि आप देखोगे ब्लैक सॉइल हो गया, तो ब्लैक सॉइल हमारी बन के किससे बनती है? बेसाल्टिक जो हमारी रॉक है उससे हमें आ, बनती है ब्लैक सॉइल। और रेड सॉइल जो होती है हमारी इग्नियस रॉक्स बनती है। तो जो सॉइल में जो कलर होती है और उसके मिनरल्स होते हैं वो हमारी पेरेंट रॉक से आते हैं, जो वेदरिंग प्रोसेस से हमारी सॉइल में ऐड होता है। ठीक है, तो हमारी पेरेंट रॉक जैसा होगा वैसा सॉइल की टेक्सचर और कलर वहाँ पे डिसाइड होती है मेजर। वैसे तो कलर यहाँ पे क्लाइमेटिक फैक्टर से भी डिफाइन होती है कि ह्यूमस की कंटेंट कैसी है। यदि सॉइल में ह्यूमस की कंटेंट होती है तो उसमें क्या होता है, ग्रे कलर की हो जाते हैं, लेकिन मेजर जो कलर और टेक्सचर होती है वो हमारी पेरेंट रॉक से डिसाइड होती है। अब दूसरा फैक्टर दोस्तों क्लाइमेटिक फैक्टर। अब डिफरेंट क्लाइमेटिक फैक्टर में वेदरिंग प्रोसेस, इरोजन, डिपोजिशन ये सब हमारी चेंज होती रहती है और बहुत सारे फैक्टर्स जो इन्वॉल्व होते हैं, जो फाइव जो हमारी प्रोसेस है वो हमारी क्लाइमेट फैक्टर से ही डिपेंड करती है। जैसे एग्जाम्पल तौर पे आप देख सकते हो कि इक्वेटोरियल रीजन में लेटराइज सॉइल बनती है क्योंकि Lateralization प्रोसेस होती है, लीचिंग प्रोसेस होती है, तो वहाँ पे क्लाइमेटिक फैक्टर अलग है। और डिजर्ट एरिया में देखोगे तो डिजर्ट सॉइल वहाँ पे डेवलप होता है क्योंकि वहाँ पे Calcification होता है प्रोसेस, उसको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। तो डिफरेंट क्लाइमेटिक फैक्टर में जो सॉइल की फॉर्मेशन होती है वो हमारी अलग अलग होती है। फिर रिलीफ भी हमारी फैक्टर है। रिलीफ में आप देखोगे जो जहाँ पे स्टीप स्लोप होती है, यानी कि माउंटेनियस रीजन में बहुत ही थिन पतली लेयर होती है हमारी सॉइल की, क्योंकि वहाँ पे रिलीफ ज़्यादा है और जो भी हमारे मटेरियल वहाँ पे बनते हैं, सॉइल बनते हैं, वो हमारे इरोड हो गए बाद में बहुत सारे जियोग्राफिकल जो एजेंट होते हैं उसके थ्रू वहाँ पे बह जाते हैं। तो रिलीफ भी हमारी डिपेंड करती है। फिर हमारी फ्लोरा फाउना माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जहाँ पे फॉरेस्ट ज़्यादा होते हैं, फॉरेस्ट सॉइल का डेवलपमेंट होता है, ह्यूमस की कंटेंट अच्छी होती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़्यादा होते हैं सॉइल में, और जहाँ पे फ्लोरा फाउना या माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एब्सेंस होती है वहाँ पे सॉइल हमारे एरिड टाइप का होता है। और इसके अलावा दोस्तों टाइम, यानी कि सॉइल की जो प्रोफाइल होती है, सॉइल की प्रोफाइल का मतलब है डेप्थ, जो डेप्थ हमारी होती है सॉइल का, तो सॉइल की प्रोफाइल तब डेवलप होती है जब बहुत ज़्यादा टाइम उसको मिलता है, यानी कि ओवर द टाइम यदि ज़्यादा लार्जर ड्यूरेशन तक सॉइल वैसे ही है तो वहाँ पे सॉइल प्रोफाइल डेवलप हो जाती है, यानी थिक सॉइल डेवलप होती है। तो टाइम भी हमारे एक फैक्टर है। तो सॉइल जेनेसिस में फाइव फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, parent rock, climatic factor, relief, flora fauna, micro organism और टाइम। इसके अलावा देखोगे सॉइल जेनेसिस में, सॉइल फॉर्मेशन में पांच हमारी प्रोसेस इन्वॉल्व हैं जो जनरली क्लाइमेटिक फैक्टर से यहाँ पे कंट्रोल होती है। अब देखो सिंपली आप देखोगे तो मान लो ये हमारा अर्थ है, तो अर्थ में आप देखोगे तो अर्थ में जो हमारी इक्वेटोरियल बेल्ट है वहाँ पे Lateralization प्रोसेस होती है, ठीक है, और bacterization प्रोसेस होती है। Lateralization का मतलब है यहाँ पे कि वहाँ पे इक्वेटोरियल रीजन में बहुत ही हैवी रेनफॉल होता है और हाई टेम्परेचर होती है, और हैवी रेनफॉल से क्या होती है कि जो हमारी जो सॉइल के अपर जो सॉइल में, यानी कि सॉइल के प्रोफाइल में आप देखोगे, हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन सॉइल के प्रोफाइल में देखोगे तो डिफरेंट हॉरिजन होते हैं। सबसे ऊपर होता है कि ऑर्गेनिक मैटर होता है, उसके नीचे ए हॉरिजन होते हैं और उसके नीचे बी हॉरिजन होते हैं, ठीक है।
तो Lateralization प्रोसेस क्या है कि ए होरिजन के जो बहुत सारे मिनरल्स हैं वो पानी में घुल के डिसॉल्व होके नीचे वाले बी होरिजन में चले जाते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं Lateralization. तो जो हमारी Lateralization प्रोसेस होती है उसमें क्या होती है, लीचिंग होती है, और लीचिंग होने से जो हमारी ऊपर की जो ए होरिजन की जो हमारी मिनरल्स हैं वहाँ पे डिसोल्व होके बी होरिजन में चले जाते हैं, यानी कि अपर जो सॉइल की जो अपर जो लेयर होती है वो हमारी इनफर्टाइल हो जाती है, मिनरल्स की कमी हो जाती है। तो Lateralization प्रोसेस से हमारी लीचिंग होती है और ए होरिजन यानी अपर जो सॉइल होती है उसमें हमारे मिनरल्स की कमी हो जाती है। और bacterization होते हैं क्योंकि वहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है, मॉइस्चर भी होते हैं, तो बैक्टीरिया एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती है और जो भी हमारी जो ह्यूमस होती है वो बैक्टीरिया उसको डिकम्पोज कर देती है। इसकी वजह से सॉइल की जो अपर पार्ट होती है उसमें ह्यूमस की भी कमी होती है और वहाँ पे मिनरल्स की भी कमी होती है। तो आप देखोगे Lateralization और bacterization प्रोसेस हमारी कहाँ होती है, जहाँ पे हेवी रेनफॉल और हमारी हाई टेम्परेचर हो, यानी इक्वेटोरियल रीजन में हमारी ये प्रोसेस होती है। इसके थ्रू हमारी लेटराइट सॉइल का डेवलपमेंट होता है और इस सॉइल में अपर जो सॉइल होता है होरिजन में वहाँ पे मिनरल्स की कमी होती है और साथ ही साथ वहाँ पे ह्यूमस की भी कमी होती है क्योंकि बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है। ये हमारी फर्स्ट हमारी प्रोसेस हो गई। दूसरी प्रोसेस है Calcification. अब देखो अर्थ में फिर इसको आप देखोगे तो सबसे पहले हमारी इक्वेटोरियल रीजन में लेटराइट सॉइल मिलता है या Lateralization प्रोसेस होती है। उसके बाद आप देखोगे तो नदर्न हेमिस्फीयर में डिफरेंट जो हमारी क्या है डिजर्ट पाए जाते हैं, और डिजर्ट में खासियत यह है कि यहाँ पे प्रेसिपिटेशन बहुत ही कम होता है और यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे Calcification प्रोसेस होती है। Calcification प्रोसेस में क्या होती है, इवेपोरेशन ज़्यादा होने के चलते अगेन सॉइल प्रोफाइल में आप देखोगे जो हमारी बी होरिजन होती है, यानी ए के नीचे की जो होरिजन होती है, ये हमारे मान लो ए हो गया और इसके नीचे हमारी बी होरिजन हो गई, तो बी से जो हमारी मिनरल्स हैं वो हमारी आ, आ, Calcification में क्या होती है, बी से जो मिनरल्स होते हैं वो ऊपर आते हैं, ठीक है, कैपिलरी एक्शन के थ्रू ऊपर आते हैं, तो जो बहुत सारे साल्ट जो होते हैं वो अपर जो सॉइल के लेयर होती है वहाँ पे आके एक्यूमुलेट हो जाते हैं। ये हमारी Calcification प्रोसेस होती है जो हमारी डिजर्ट एरिया में होती है। तो इसके थ्रू भी हमारी सॉइल की फॉर्मेशन होती है। इसमें क्या होती है कि जो हमारी आ, कैल्शियम होती है, साल्ट का डिपॉजिट हमारी अपर सॉइल में यहाँ पे जमा हो जाता है Calcification प्रोसेस के थ्रू। तीसरी जो प्रोसेस है सॉइल जेनेसिस का, वो हमारी है Salinization प्रोसेस। Salinization प्रोसेस में साल्ट का एक्युमुलेशन होता है और जनरली ये आप देखोगे तो जहाँ पे पुअर ड्रेनेज सिस्टम होती है, पुअर ड्रेनेज सिस्टम होती है और जहाँ पे इवेपोरेशन ज़्यादा होता है, जैसे मान लो राजस्थान के रीजन में और हरियाणा के रीजन में, वहाँ पे आ, जो नहर से सिंचाई की जाती है उसके थ्रू क्या होती है, हाई इवेपोरेशन होता है, तो वाटर तो ऊपर इवेपोरेट हो गए लेकिन साल्ट वहाँ पे जमा हो जाता है, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं Salinization प्रोसेस। इसके अलावा आप देखोगे तो डिफरेंट जो कोस्टल एरिया होती है वहाँ पे जो ओशियन की वाटर होती है वो भी इंट्रू और ओशियन की जो वाटर होती है वो सॉइल में आके एक्युमुलेट हो जाती है और बाद में वहाँ पे सलाइन जो सॉइल होता है वो सनलाइन हो जाता है। तो ये भी हमारी Salinization प्रोसेस होती है। तीसरी जो चौथी जो प्रोसेस है दोस्तों सॉइल जेनेसिस का, वो हमारी है Podzolization. ठीक है, ये हमारी कहाँ होती है? ये हमारी टेम्परेट रीजन होती है जहाँ पे टैगा फॉरेस्ट मिलते हैं। जैसे मान लो ये हमारे अर्थ हो गया, ये हमारे इक्वेटोरियल हो गए, यहाँ पे Lateralization प्रोसेस होती है। उसके अलावा डिजर्ट जो सॉइल बनती है वो हमारी Calcification प्रोसेस से बनती है। इसके ऊपर जाओगे तो डिफरेंट जो ग्रासलैंड है या टैगा जो फॉरेस्ट है वहाँ पे टेम्परेट इन्वायरमेंट है और वहाँ पे Podzolization हमारी प्रोसेस होती है। ये हमारी कूल इन्वायरमेंट होती है और यहाँ पे आप देखोगे तो बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत ही कम होती है। इसके थ्रू जो फॉरेस्ट में यानी जो भी ग्रासेस हैं या जो भी ह्यूमस वहाँ पे जनरेट हो रही है उसका डिकम्पोजिशन नहीं हो पाता है। इसकी वजह से यहाँ पे ह्यूमस अनडिकम्पोज रहता है। जैसे कि आप देखोगे तो आ, जो हमारी टैगा फॉरेस्ट में जो भी हमारी वहाँ पे जो सॉइल मिलती है वो हमारी पॉडजोइल सॉइल होती है। तो ये हमारी Podzolization प्रोसेस होती है। ठीक है, इसके अलावा जो फाइव फिफ्थ हमारी जो प्रोसेस है वो है ग्लेजी ग्ले Gleization. ठीक है, Gleization प्रोसेस कहाँ होती है? ये हमारी होती है जहाँ पे मार्सी इन्वायरमेंट होती है, यानी कि वाटर एक्युमुलेशन होती है, वाटर लॉगिंग होती है। वहाँ पे जैसे मान लो वाटर लॉगिंग में क्या होती है, मान लो बायोस्फीयर से जो हमारी ह्यूमस है, पत्ते हैं, वो हमारी वाटर में आके डिकम्पोज हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं और वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी की वजह से डिकम्पोजिशन होती है। इसकी वजह से अच्छे से डिकम्पोज नहीं हो पाते हैं Gleization प्रोसेस में। इसके थ्रू हमारे पीटी या मार्सी सॉइल का हमारा डेवलपमेंट होता है Gleization प्रोसेस में, क्योंकि ऑक्सीजन की एब्सेंस में यहाँ पे डिकम्पोजिशन होता है। ठीक है, तो हमारी एक डार्क ब्लैक कलर की होती है पीटी सॉइल, मार्सी सॉइल, ये हमारी Gleization प्रोसेस से होती है। तो इस तरह से फाइव प्रोसेस हमारे इन्वॉल्व हैं सॉइल की फॉर्मेशन या सॉइल जेनेसिस में, और फाइव फैक्टर्स हमारे इन्वॉल्व हैं सॉइल की जेनेसिस में। तो ये रहा दोस्तों आज का वीडियो। तो एक बार समराइज कर लेते हैं कि सॉइल जेनेसिस या सॉइल, यदि आपसे एग्जाम पूछ लिया जाए सॉइल जेनेसिस में आप क्या लिखोगे, तो सॉइल के बारे में आप थोड़ा बताओगे सॉइल होती क्या है और सॉइल जेनेसिस होते क्या हैं। जैसे सॉइल जेनेसिस होते हैं transformation of rock into agriculture land is called soil formation या सॉइल जेनेसिस। और सॉइल जेनेसिस के फाइव फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं सॉइल जेनेसिस को जो इफेक्ट करते हैं, और फाइव प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं जो जनरली क्लाइमेटिक फैक्टर से कंट्रोल होते हैं। तो इन फाइव प्रोसेस, फाइव फैक्टर्स दोनों को आप लिखोगे तब हमारा सॉइल जो जेनेसिस की प्रोसेस है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लिए बस नहीं दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.